हेलो दोस्तों, नमस्कार दोस्तों। आज फिर से हम लोग कुछ क्वेश्चन देखने वाले, बायोलॉजी का ही क्वेश्चन होगा। ये सीरीज अभी आप हम लोग का चल रहा है बायोलॉजी का, और बायोलॉजी का क्वेश्चन कुछ देखेंगे। तो ज़्यादा देर नहीं करते हैं, शुरू करते हैं आज का पहला क्वेश्चन। सूक्ष्म जीव मिलते हैं, मतलब कहने का मतलब है सूक्ष्म जीव कहाँ पे मिलते हैं। तो इसका आंसर है इन सभी में, डी इसका आंसर है। मतलब आपको मिलेगा रेतीली मिट्टी में, लवण युक्त पानी में, दलदल भूमि में, तीनों में मिलता है, ठीक है ना। जैसे कि आपको पता है कि सूक्ष्म जीव को हम लोग देख नहीं सकते हैं नंगी आंखों से, मतलब ऐसे नहीं देख सकते हैं, उसको सूक्ष्मदर्शी से देखा जाता है। और सूक्ष्मदर्शी आपको तो पता ही होगा कि हम लोग क्लास में दिखाया जाता था स्कूल में। सूक्ष्मदर्शी मतलब होता है माइक्रोस्कोप, ठीक है ना। उसको माइक्रो ऑर्गेनिज्म भी कहते हैं इनको, जिसको नंगी आंखों से नहीं देखा जाता है, ठीक है ना। तो ये मृदा मतलब मिट्टी में पाया जाता है, जल में भी पाया जाता है, वायु में भी पाया जाता है, और यहाँ तक कि हमारे शरीर के अंदर में भी पाया जाता है, ठीक है ना। तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, विषाणु वृद्धि करता है। कहने का मतलब है कि विषाणु वृद्धि कहाँ पे करता है, तो इसका जो आंसर है वो है जीवित कोशिकाओं में, ठीक है ना। जीवित कोशिकाओं में विषाणु वृद्धि करता है, ठीक है। ये अति सूक्ष्म जीव हैं, केवल जीवित कोशिका वृद्धि कर सकते हैं, जो मरे हुए कोशिका हैं वो वृद्धि नहीं कर सकते हैं, ठीक है। शरीर के बाहर तो ये मृत, परंतु शरीर के अंदर जीवित हार्मोन होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, फलों का अध्ययन क्या कहलाता है। तो फलों का अध्ययन आपको पता होगा कि इसको पोमोलॉजी कहलाता है, ठीक है ना। पोमोलॉजी जो होता है, पोमोम जो है वो एक लैटिन वर्ड है, उसी से उसका मतलब होता है फल। तो पोमोम और लॉजी उसको हम लोग पढ़ते हैं पोमोलॉजी, जो फल के बारे में पढ़ाई कर रहा है उसको पोमोलॉजी कहते हैं, ठीक है। तो अब जान लेते हैं फल कितने प्रकार के होते हैं पूरी सृष्टि मतलब पूरे वर्ल्ड में, ठीक है ना। तो ये टोटल 2000 टाइप के फ्रूट पाए जाते हैं हमारे पूरे पृथ्वी में, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, द्विनाम पद्धति के प्रतिपालक हैं। तो द्विनाम पद्धति मतलब होता है दो नाम, ठीक है ना। तो दो नाम पद्धति के प्रतिपालक कौन है, तो इनका नाम है लीनियस, ठीक है ना। ये जो फोटो में दिखाए जा रहे हैं इनका फुल नाम है कार्ल लीनियस, ठीक है। और द्विनाम पद्धति मतलब होता है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, जो हम लोगों ने पढ़ा था पहले टेंथ में। और ये जीव जंतु एवं वनस्पति जो होता है उनमें ये लागू होता है बाइनोमियल नोमेनक्लेचर, उनका दो दो नाम होता है, ठीक है ना। और ये एक वैज्ञानिक हैं जिनका नाम है कार्ल लीनियस, ठीक है। और वंश तो अगला क्वेश्चन देखते हैं, जीवाणु की खोज सर्वप्रथम किसने की? तो आपको पता होगा कि जीवाणु की खोज जो है ल्यूवेन हॉक ने किया था और इनका पूरा नाम है एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक, ठीक है ना। ये फोटो में जो मैंने दिखाया जा रहा है वही है एंटोनी वॉन ल्यूवेन हॉक, ठीक है। इन्होंने इसकी खोज 1864 में किया था, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जिन पौधों पर बीज बनते हैं किंतु पुष्प नहीं लगते क्या कहलाते हैं? मतलब उस पर सिर्फ बीज होता है लेकिन उसमें पुष्प मतलब फूल नहीं होता है। तो इसका आंसर है अनावृत बीजी, ठीक है ना। ये कुछ मैंने दिखाया एक फोटो में, वो आप देख लीजिए, इस पर से बीज होता है फल नहीं होता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन है, जीवाणुओं की साधारण आकृति क्या होती है? साधारण आकृति का मतलब होता है कि उसका नॉर्मल उसका आकृति मतलब साइज क्या होता है। तो आपको बता दूं ये एक छड़ रूपी होता है, मतलब लंबा लंबा टाइप का होता है, ठीक है ना, गोल गोल लंबा लंबा टाइप का होता है, जैसे कि फोटो में दिखाया जा रहा है। ये एग्जैक्ट ऐसा नहीं होता है, मतलब इसी टाइप का होता है, ठीक है। और जो होता है जीवाणु एक कोशिकीय होते हैं, ठीक है, और ये मिलीमीटर तक भी होते हैं, इतने बड़े होते हैं, मतलब लगभग 1 मिलीमीटर का भी एक हो सकता है, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, जो जीवाणु आकार में सबसे बड़े होते हैं क्या कहलाते हैं? तो जीवाणु सबसे बड़े जो होते हैं उनको गोलाणु कहा जाता है, ठीक है। और गोलाणु ये इसमें टोटल दिखाया गया है कि आकार में सबसे बड़े और छोटे क्या होते हैं। गोलाणु मतलब जीवाणु को जो होता है उसको बैक्टीरिया कहते हैं। तो आपको दिख रहा होगा कि बैक्टीरिया का रेंज जो है 100 नैनोमीटर से लेकर 1 माइक्रोमीटर तक होता है, ठीक है ना। तो आपको यहाँ पे दिखाया गया और उसे देखने के लिए हम लोग जो है इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप का प्रयोग करके हम लोग देख सकते हैं। लाइट माइक्रोस्कोप से जो है थोड़ा दिक्कत हो सकता है देखने में, लेकिन इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप से हम लोग पूरी तरीके से देख सकते हैं, लेकिन खुली आंखों से नहीं देख सकते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग बैक्टीरिया से होता है? तो इसका जो आंसर है वो है तपेदिक। तपेदिक को टीबी बीमारी भी कहते हैं, ठीक है। ये फेफड़े में होता है, ठीक है ना। तो ये अगर इसका इलाज नहीं किया जाए तो ये जानलेवा भी हो सकता है, इसीलिए अगर किसी को टीबी बीमारी हो गया है तो जल्द से जल्द इलाज कराएं, क्योंकि इससे बहुत ही जानलेवा बीमारी हो सकता है और ये इससे इंसान की मौत भी हो सकती है, ठीक है ना। अगला क्वेश्चन देखते हैं, मानव की आंत में पाए जाने वाला जीवाणु का नाम क्या है? तो इसका नाम है एसरिया एस्चेरिचिया कोलाई, ठीक है ना, वो आंत में पाया जाता है जीवाणु, ठीक है। अब अगला क्वेश्चन देखते हैं, एंटीबायोटिक्स अधिकांशतया पाए जाते हैं, मतलब एंटीबायोटिक्स सबसे ज़्यादा कहाँ पाया जाता है, ठीक है। इसका आंसर है जीवाणुओं में, ठीक है। और आपको पता है कि जीवाणु की खोज मैंने अभी थोड़ी देर बताया पहले आपको कि वो 1864 में किया गया था। और अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्न में से सबसे छोटा जीव कौन सा है? तो ये जो ऑप्शन में दिखाया गया उसमें से आपको बताना है कि सबसे छोटा जीव कौन है। तो इसका जो आंसर है वो है माइक्रोप्लाज्मा, ठीक है ना। माइक्रोप्लाज्मा जो होता है वो 300 नैनोमीटर तक वो उसका साइज होता है, ठीक है। 300 नैनोमीटर से लेकर वो माइक्रोप्लाज्मा 1 सेंटीमीटर तक का होता है, ठीक है। और माइक्रोप्लाज्मा का मैंने इसमें फोटो दिखाया गया जिसमें डीएनए, प्रोटीन, राइबोसोम, घुलनशील आरएनए भी होता है और लिपोप्रोटीन झिल्ली भी होता है, ठीक है। डीएनए में आपको पता होगा कि हम लोग पढ़े थे, डीएनए में भी बहुत सारे उसमें अंदर में होते हैं और प्रोटीन जो होता है वो हमारे शरीर में बहुत सारी ताकत के काम करते हैं। चलिए अब आगे का क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु के कारण होता है? जीवाणु के कारण होने वाला रोग देखिए इनमें से कौन सा है, ठीक है। तो इसका आंसर है हैजा। और हैजा और जीवाणु से और भी बहुत सारे रोग होते हैं, उनका नाम मैं बता देता हूँ। जैसे कि जीवाणु से होते हैं हैजा, मियादी बुखार, निमोनिया, तपेदिक, तपेदिक को मैंने बताया था टीबी बीमारी कहते हैं, या क्षय रोग, ठीक है ना। और फ्लैग भी होता है, फ्लैग, ठीक है ना। और इससे जो है इन सबों से मिला के हर साल 20 लाख लोग मरते हैं, ठीक है। तो ये आप याद रखिएगा, क्वेश्चन में पूछा जाता है इससे। अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किसके द्वारा दूध खट्टा होता है? तो दूध का खट्टा होना, और सॉरी दूध का खट्टा जो होना है वो किससे होता है, ठीक है। तो ये है बैक्टीरिया, ठीक है ना, बैक्टीरिया के कारण होता है। और आपको बता दूं कि दूध का खट्टा होना मतलब दही बन जाना, ठीक है। तो दही बन जाता है, दही में आपको पता है कौन कौन सा चीज़ पाया जाता है, कैल्शियम पाया जाता है, प्रोटीन, विटामिन, और ये दूध से भी ज़्यादा फायदेमंद होता है जिसको दही हम लोग बोलते हैं, ठीक है। और उसमें लैक्टोज, आयरन, फास्फोरस भी पाया जाता है, ठीक है। तो ये आप याद रखिए, क्वेश्चन आ जाता है। निम्नलिखित में से कौन सा रोग जीवाणु संक्रमण के कारण होती है? तो इसका आंसर है कुष्ठ रोग, ठीक है। तो कुष्ठ रोग जो होता है जीवाणु संक्रमण के कारण होता है, मतलब ये एक संक्रमित बीमारी है। किसी को अगर हुआ है तो उसके आसपास मत जाइए, नहीं तो आपको भी हो सकता है, ठीक है।
तो आज का जो है वीडियो यहीं तक रखते हैं, और अगर आपको ये अच्छा लगे तो लाइक और शेयर कर दीजिएगा। और अगर आपको 100 रुपये का पैसा अगर आपको जीतना है तो आप इन सब क्वेश्चन का आंसर दीजिए, लिंक दिया होगा नीचे में। और अगर लिंक आपको नहीं मिल रहा है तो कमेंट में बताइए, मैं लिंक आपको भेज दूंगा। और चलिए इतना ही रखते हैं। जय हिंद।